SSC CGL apex coaching में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको जो है जो 2020 में English LDC SI 2020 का जो इंग्लिश का पेपर है हम आपको कराएंगे, ठीक है, इंग्लिश का। तो आप इसे जरूर देखिए, आपको जरूर फायदा होगा। तो इसमें जो कुछ आप किए होंगे, जो कुछ गलतियां होंगी, आप इसे जरूर देखिएगा, आपको जरूर फायदा होगा, ठीक है। ये वेबसाइट है, यहाँ भी विजिट कीजिए आप, जो है यहाँ भी और भी पैसेज वगैरह आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ भी आप कुछ बहुत कुछ देख पाएंगे, तो आप यहाँ भी विजिट कीजिए। और आप यह टेलीग्राम चैनल है, इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। आइए हम इसी के साथ शुरू करते हैं इंग्लिश का पेपर, तो आप निश्चित रूप से देखिए, ठीक है। आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, in questions given below, out of four alternatives choose the one which can be substituted for the given word sentence. पहला प्रश्न है, a person pretending to be somebody he is not. एक ऐसा व्यक्ति जो ढोंग रचता है, यानी कि जो वह नहीं है लेकिन वह दिखाना चाहता है उसी को, लेकिन वह एक्चुअली में वह चीज नहीं है उसके अंदर, लेकिन वह उस चीज का ढोंग रचता है, ठीक है। उसको क्या कहते हैं, उसको बताइए। लायर, मैजिशियन, इम्पोस्टर, रॉक। देखिए उसको कहते हैं इम्पोस्टर, ढोंगी। इम्पोस्टर मतलब ढोंगी होता है। लायर, LIAR, liar, ऐसा व्यक्ति जो बहुत झूठ बोलता है उसको कहते हैं। मैजिशियन जिसको किसे कहते हैं, जिसको मैजिक पावर होती है, a person who has magic power, उसको मैजिशियन कहते हैं। रोग, यह ROGUE, रोग, यह जो है इसका मतलब क्या होता है, डिसऑनेस्ट मैन, ठीक है, बेईमान टाइप का आदमी है, वह जो है रोग कहलाता है, ROGUE। A person of good understanding, knowledge and reasoning power, एक ऐसा व्यक्ति जिसकी जो है बौद्धिक क्षमता बहुत ही तीव्र हो, ठीक है, good understanding, knowledge and reasoning power, जिसकी बौद्धिक क्षमता बहुत तेज हो, ऐसे व्यक्ति को क्या कहते हैं, स्नॉब, एक्सपर्ट, इंटेलेक्चुअल, लिटरेट। उसे कहते हैं इंटेलेक्चुअल कहते हैं, इंटेलेक्चुअल कहते हैं, ठीक है। मतलब बहुत ही बौद्धिक क्षमता उसकी तेज हो तो उसको कहते हैं इंटेलेक्चुअल। स्नोब क्या है, स्नोब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो समाज में अपने को अतिरंजित व्यक्ति हो, ऐसा व्यक्ति जो अपने को समाज में जो है धन और समृद्धि से आगे दिखाना चाहता है, लेकिन वह निचले स्तर के जो निम्न स्तर के लोग हैं उनसे जो है वह दूर रहना चाहता है, उनसे हटके रहना चाहता है, तो वह मिथ्या आडंबर व्यक्ति होता है, ठीक है। और उसी को कहते हैं स्नॉब। ये है एक्सपर्ट। एक्सपर्ट जानते हैं आप, दक्ष होता है, लिटरेट होता है ऐसा व्यक्ति जो पढ़ने लिखने में सक्षम हो, तो उसी को कहते हैं लिटरेट, साक्षर। ओके, तो आपका जो आंसर हुआ वह हुआ C. C is going to be right answer. Okay, और इसका पहले का क्या था? इंपोस्टर। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए। क्वेश्चन नंबर 3 है list of the business और subjects to be considered at meeting. ठीक है, list of the business and subject to be considered at meeting, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं एजेंडा। क्या कहते हैं? एजेंडा कहते हैं। आपका जो आंसर हुआ वह हुआ C. C is going to be right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, that which can not be seen. लगभग जितने हम इसमें देख पा रहे हैं लगभग आपको कराया जा चुका है, अगर आप पढ़े होंगे तो निश्चित रूप से किए होंगे। देखिए, that which can not be seen मतलब कि जिसे देखा ना जा सके वह क्या होता है? वह होता है इनविजिबल होता है, अदृश्य होता है। ठीक है। A religious discourse, a religious discourse का मतलब क्या होता है? अ रिलीजियस डिस्कोर्स का मतलब होता है धार्मिक प्रवचन होता है। क्या होता है? धार्मिक प्रवचन। तो धार्मिक प्रवचन का जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है वह है सरमन। सरमन मतलब होता है क्या होता है? उपदेश होता है, धार्मिक उपदेश। ठीक है, धर्मोपदेश। तो आपका आंसर हुआ D. D is going to be right answer. आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Some proverbs, idioms are given below together with their meanings. Choose the correct meaning of proverb or idioms. Question number 6 है to smell a rat. To smell a rat का, to smell a rat का मतलब होता है दाल में कुछ काला है। ठीक है, दाल में कुछ काला है, यानी कि कुछ ऐसी घटनाएं होती हैं जिसमें आपको संदेह रहता है कि यह जो है इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। ठीक है, उसके रहस्य को छुपाया जाता है, लेकिन जो है ऐसा संदेह मालूम होता है कि हाँ इसमें कुछ ना कुछ कहीं गड़बड़ी है, इसमें कुछ ना कुछ सच्चाई छिपी हुई है, तो दाल में कुछ काला है। टू सस्पेक्ट फाउल डीलिंग्स मतलब, ठीक है, इसका मतलब हुआ टू सस्पेक्ट फाउल डीलिंग्स।
Okay, to suspect foul dealing का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बेईमानी से निपटने के लिए, बेईमानी से निपटने के लिए। तो आपका जो आंसर हुआ वह हुआ C. C is going to be right answer, to suspect foul dealings. Next देखिए क्वेश्चन नंबर 7 है, to hit the nail right on the head, मतलब कि एकदम सटीकता के साथ। To hit nail right on the head मतलब बिल्कुल सटीकता के साथ, ठीक है। आपके सामने चार ऑप्शन है, to do right thing, to destroy one's reputation, to announce one's fixed view, to teach someone a lesson. तो इसका जो मीनिंग होगा वह होगा to do right thing, to do right thing, to be exactly right something, to do right thing, ठीक है, मतलब कि to hit the nail right on the head, बिल्कुल सटीकता के साथ। ओके, आपका जो आंसर हुआ A, A is going to be right answer. आप इसे याद रखें। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question number 8, bury the hatchet. Bury the hatchet है, बरी the hatchet का मतलब क्या होता है? बरी the hatchet का मतलब होता है शांति बनाना, ठीक है, झगड़ा तकरार न करना, उसको फ्रेंडली बनाना, शांति बनाना, टू मेक पीस, ठीक है। यहां देखिए टू ब्रेक पीस गलत है, ज्वाइंट ऑपरेशन ऑफ किलिंग गलत है, to make, none of the above. देखिए इसमें कोई सही नहीं है। आपका जो आंसर होगा डी होगा, क्योंकि बरी the hatchet का मतलब होता है to make peace, to make peace, become friendly, ठीक है, मतलब कि शांति बनाना और एक मित्रता कायम करना, ठीक है। तो यह जो है इसका जो आंसर होगा वह होगा डी, ठीक है, D is going to be right answer. आप याद रखिए बरी the hatchet मतलब to make peace, not to break peace, एक गलत होगा। नेक्स्ट देखिए, to leave someone in the lurch. To leave someone in the lurch का मतलब क्या होता है? लर्च का मतलब क्या होता है? लर्च का मतलब होता है मझधार, आगोश। देखिए इसका मतलब क्या हुआ? To leave someone in the lurch का मतलब होता है किसी को मझधार में छोड़ देना, किसी को मझधार में छोड़ देना। जैसे आप ये समझिए, कि आप दो दोस्त हैं और जा रहे हैं, आपके पास एक भी पैसा नहीं है किराए के लिए, और दूसरा आपका दोस्त जो है आपको यह तसल्ली दी है, सांत्वना दी है, चलिए मैं हूं, आप बेफिक्र रहिए, मैं आपकी मदद करूंगा। लेकिन वह अंततः जो है अपने बात पर कायम नहीं रहा और आपको जो है मझधार में छोड़ दिया। जब आपको जरूरत पड़ी आप गए अपने गंतव्य स्थान तक, और आपको जो है जब जरूरत पड़ी तब आपको वह छोड़ दिया। ठीक है, उसी को कहते हैं to leave someone in the lurch, किसी को मझधार में छोड़ देना। That means to desert someone in his difficulties, मतलब किसी को उसकी परेशानियों में उसका साथ न देना, परेशानी में उसका साथ छोड़ देना। इसका मतलब हुआ D. D is going to be right answer. मैं आशा करता हूं आप सभी को समझ में आया होगा। ठीक है, तो आपका आंसर हुआ डी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। लायंस शेयर, लायंस शेयर सभी जानते हैं। लायंस शेयर मतलब क्या होता है? लायंस शेयर मतलब होता है मेजर शेयर, लॉर्ड मतलब कि मेजर पोर्शन। ठीक है, तो D is going to be right answer. आइए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। डायरेक्शंस है, in each of the questions given below four words A B C D are given, one of them may be spelled wrong, find out the word which spelling is wrong. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 है, देखिए फर्स्ट है एक्सेप्टेड, बिल्कुल राइट है। मेंशन्ड, ये भी ठीक है। अपॉर्चुनिटी, फिजिशियन बिल्कुल राइट है। अपॉर्चुनिटी देखिए यहाँ यह मिस्टेक है, यू नहीं रहेगा, ओ रहेगा। ठीक है, क्या रहेगा? ओ रहेगा। ठीक है, आपका आंसर होगा C, C is going to be right answer. Okay, मैं आशा करता हूं सभी लोग यह सही किए होंगे। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है, परफॉर्म, परफॉर्म है, परफ्यूम है, प्रोसीजर है, पर्टिकुलर है। देखिए बहुत ही इजी है, आप इसे आसानी से कर लिए होंगे। इसमें जो गलत है परफ्यूम, यह गलत है। ठीक है, परफ्यूम गलत है। यहाँ क्या लगेगा आप जान सकते हैं, यहाँ लगेगा ई। ओके, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 है, देखिए एनॉर्मस है, बिल्कुल राइट है। पिलग्रिमेज है, ये भी राइट है। स्पॉन्टेनियस है, यह भी बिल्कुल राइट है। ठीक है, अब देखिए टेम्परामेंट है, टेम्परामेंट में कौन सा स्पेलिंग देखिए गलत है, यह है ए, ए नहीं रहेगा यहाँ, यहाँ ई रहेगा। ठीक है, तो आपका जो आंसर हुआ वह हुआ D, D is going to be right answer.
क्वेश्चन नंबर 14 देखिए आप, क्वेश्चन 14 है पैसेंजर है, बिल्कुल राइट है, वैरायटी है, कंक्वायर है और रिटेलिएट है। देखिए इसमें आपका पैसेंजर बिल्कुल राइट है, वैरायटी भी ठीक है, कंक्वायर भी ठीक है। यहाँ देखिए रिटेलिएट, रिटेलिएट मतलब देखिए पहले रिटेलिएट की स्पेलिंग क्या होता है, RETALI, यहां देखो TA नहीं रहेगा, रिटेलिएट की स्पेलिंग RETALIATE, ठीक है, ATE, यहां T नहीं रहेगा, इसे एलिमिनेट कर दीजिए, ठीक है। रिटेलिएट, तो आपका जो आंसर हुआ D, D is going to be right answer, क्योंकि यही जो है गलत है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 15 नंबर। 15 नंबर में है मोनोटनी, प्रैक्टिस, ओकेजन, ऑब्सीन, ठीक है। अब देखिए आपको बताना है इसमें कौन सा गलत है। इसमें अगर आप देख पा रहे हैं तो सभी ए मोनोटनी बिल्कुल राइट है, प्रैक्टिस यह भी बिल्कुल राइट है, ओकेजन और ऑप्शन, ये ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। आप देखिए ओकेजन, ओकेजन में क्या गलती है, यहां डबल सी रहेगा, OCC double C रहेगा, ASION एक यस यहां नहीं रहेगा, एक यस एलिमिनेट कर दीजिए। तो आपका स्पेलिंग क्या होगा, OCCASION, occasion, यही आपका राइट आंसर होगा। C is going to be right answer. मैं आशा करता हूं सभी लोग इसे किए होंगे क्योंकि बहुत ही इजी थे, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, Given the four alternative words, you need to select word that can be used as substitute to the given group of words. देखिए इसमें जितने भी क्वेश्चन आए हैं लगभग हम आपको कराए हैं, यदि आप पढ़े हुए होंगे तो आप निश्चित इसे हल किए होंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 16 है an office for which no salary is paid, ठीक है, an office for which no salary is paid, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं ऑनररी, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, ऑनररी, सम्मान प्रदत्त, ठीक है। नेक्स्ट है आपका आंसर सी हुआ। नेक्स्ट है a place to bury dead bodies, ऐसा स्थान जहां जो है डेड बॉडी को दफनाया जाता है उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं सिमेट्री। क्या कहते हैं, cemetery. C is going to be right answer. Next देखिए a 100 year old man, ये आपको पहले भी पूछा गया था, ए 100 ईयर ओल्ड मैन को कहते हैं centenarian, centenarian. B is going to be right answer. मैं उम्मीद करता हूं सभी लोग इसे किए होंगे क्योंकि ए हम आपको कराए भी हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं।
देखिए यह पैसेज है। Read the following passage carefully and answer the questions given below it. Certain words are printed in bold to help you to locate them while answering some of the questions. ठीक है, देखिए पैसेज पढ़िए ध्यानपूर्वक पहले। The sun while going on his daily rounds saw a princess. सूर्य जो है, जो अपने डेली बेसिस पर डेली राउंड में रन करता है, तो उसने क्या देखा कि एक प्रिंसेस को देखा, राजकुमारी को देखा, and fell in love with her, और उससे वह प्यार करने लगा। ठीक है। व्हेनेवर, जब भी he could slip away from the heavens, मतलब कि जब भी वह सूर्य, जो सूर्य है, ही मतलब सूर्य, he could slip away from the heavens, स्वर्ग से जब भी वह जो है नीचे आता था, दूर होता था, तो he would take human form, वह जो है मनुष्य का रूप धारण कर लेता था, and go down to the princess, और प्रिंसेस के पास आता था, to spend some time with her, उसके साथ कुछ समय बिताने के लिए राजकुमारी के पास नीचे चला आता था। ठीक है। The princess too became quite fond of him, ठीक है, and would wait for him to come. राजकुमारी भी जो है उससे प्यार करने लगी थी और उसके आने का इंतजार करती थी। वन डे, एक दिन, the sun decided to send her a blood red ruby as a token of his love for her. सूर्य ने यह निर्णय लिया टू सेंड हर, उसे भेजने के लिए क्या, ए ब्लड रेड रूबी, एक रक्त मतलब रक्त रंजित जो है एकदम लाल रूबी माणिक जो है, as a token of his love for her, मतलब अपने प्यार का टोकन के रूप में, अपने प्यार को इजहार करने के तौर पर एक टोकन के रूप में उसे जो है ब्लड रेड रूबी भेजने का निर्णय लिया। He put the gem in silk bag, उसने जो है एक सिल्क बैग में जो जेम है, जो माणिक है, उसको रखा। And calling a crow that was flying past, मतलब कि एक कौवा जो पिछले दिनों से उड़ रहा था उसको बुलाया। Ask the bird to deliver the gem his beloved, मतलब कि उस पक्षी को यह कहा कि यह जो माणिक है वह उसकी जो बिलव्ड मतलब जो उसकी प्रेमिका है जिसे वह प्यार प्यार करता है उसको वह जाके दे दे। ठीक है। कौवा जो है, जो क्रोज है, crows had milky white feathers in those days, जो कौवा था उन दिनों जो है <clears throat> उसके जो पंख थे वो सफेद हो गए थे, दूधिया टाइप के हो चुके थे। And it was considered auspicious, जो है यह एक शुभ संकेत भी माना जाता है। इस तौर पर if If a crow came anywhere near you, यदि आपके नजदीक उस तरह के कोई कौवा आए तो आपको वह मतलब शुभ माना जाता है, ठीक है। So the sun was pleased, इस तरह से जो है सूर्य को खुशी हुई, प्रसन्नता हुई कि he had found a crow a deliver to gem, उसने एक इस तरह का कौवा पा गया, टू डिलीवर the GeM मतलब जेम को डिलीवर करने के लिए, ठीक है। वह उसके लिए वह उसको शुभ संकेत लगा। जैसे as the crow sped through the sky with the skin bag, जैसे जो है कौवा सिल्कन बैग लेकर साथ लेकर आकाश की तरफ चला। The aroma food lured him, aroma food का मतलब जो है जो खाने की सुगंध जो है, ल्यूर्ड हिम उसको मतलब लालच दे दी, ल्यूर्ड मतलब लालच देना। लुकिंग डाउन नीचे देखा। The crow saw that wedding feast was in progress, कौवे ने देखा कि एक जो है वेडिंग दावत चल रही थी, वेडिंग फीस्ट जो है वह चल रही थी। And immediately it was distracted from its mission, वह जो है तुरंत जो है क्या हुआ, डिस्ट्रैक्ट हो गया। जो कौवा था वह अपने मिशन से क्या हुआ, डिस्ट्रैक्ट हो गया, विचलित हो गया। उसका जो मिशन था ले जाना, वह जो है जब खाने की सुगंध उसको मिली तो वह जो है उससे अपने मिशन से विचलित हो गया और वह फूड मतलब खाने की लालच में पड़ गया। Food was one thing it could never resist, क्योंकि जो खाना है उसका वह कभी विरोध नहीं कर सकता था। Okay. Alighting on a tree nearby, एक नजदीकी पेड़ पर चढ़कर, ऊपर चढ़कर, it hung the bag on a twig, उसने जो है एक टहनी पर जो है बैग को लटका दिया ट्विग पर। And went off to find some food, और कुछ भोजन करने के लिए वह वेंट ऑफ मतलब नीचे उतर गया। While the crow was feasting, जब क्रो वाज फीस्टिंग, जब कौवा जो है दावत कर रहा, ले रहा था, was feasting, a merchant passing by saw the bag on tree, उसी दौरान एक व्यापारी उस रास्ते से गुजर रहा था। And saw the bag on the tree, और पेड़ पर लटके बैग को वह देखा। And knocked it down with a pole, and उसने जो है एक पोल के सहारे उसे जो है नीचे उतार लिया। When he opened the bag, जब उसने बैग को ओपन किया, and saw it contents he almost swooned in joy, जब उसने बैग को खोला तो उसमें जो चीजें उसने देखी, उसे देखकर वह जो है आनंद से झूम उठा। सून इन जॉय मतलब आनंद से झूम उठा। Quickly pocketing the ruby he filled the bag, वह जो है बहुत ही जल्दी से जो है रूबी को इकट्ठा किया और कलेक्ट किया, ले लिया। And he filled the bag with dry cow dung, और उसने बैग को गाय के गोबर से, सूखे गोबर से भर दिया। काउ डंग मतलब गाय का गोबर। That was lying there, और वह उसे दोबारा बड़ी चतुराई के साथ, डेफ्टली, डेफ्टली मतलब चतुराई के साथ, return the bag to the branch, जो ब्रांच जो टहनी थी उस पर वो उसे वापस टांग दिया। It was all done so quickly the crow missed all the action. यह सब कुछ इतनी जल्दी हुआ कि जो कौवा था वह इन सब क्रियाकलाप से जो है, इस कार्रवाई से चूक गया, मिस हो गया, ठीक है। After having it fill it flew up the tree, इसे भरने के बाद वह जो है पेड़ पर उसे लटका दिया था। आफ्टर हैविंग it fill, इसके भरने के बाद it flew up the tree, वह पेड़ पर उड़कर गया। And picking up the bag, and bag को उठाया, पिक किया, and look in it to the person it was intended for, मतलब वह जो है जो इंटेंडेड पर्सन था जिसके लिए वह चला था, फिर वह उसे देखा। The princess was in the garden, जो राजकुमारी थी वह गार्डन में थी। When the crow gave her bag, जब कौवा उसे बैग दे दिया, she took it eagerly knowing that it was from the sun. वह इतनी मतलब उत्सुक थी कि वह जान रही थी कि यह जो है सूर्य का भेजा हुआ है। But when he saw it contents, जब उसने बैग खोला और उस कंटेंट को देखा जो उसमें सामग्री थी, तो she reeled back in shock and anger, वह जो है बहुत ही दुखी हुई और शॉक रह गई और बहुत ही क्रोधित हुई। Believing that it was a way to telling her that he did not care for her, मतलब उसे ऐसा विश्वास नहीं था कि सूर्य उसके साथ ऐसा करेगा, वो उसने उसका केयर नहीं किया। She flung the bag away, उसने बैग को जो है फेंक दिया, ठीक है। Rushed to her palace, वह अपने महल में भागकर चली गई। And never came out again, और दोबारा कभी वापस नहीं आई, ठीक है, बाहर नहीं निकली। When the sun learned of what had happened, he was furious, मतलब सूर्य उसने जब सूर्य ने ऐसा देखा कि क्या ऐसा प्रॉब्लम है, वह बहुत ही ज्यादा क्रोधित है। So great was his anger, बहुत ही क्रोधित है। So great was his anger that when he turned his scorching gaze on the crow. अब देखिए सूर्य जो है गुस्से से जब उसने अपनी चिलचिलाती जो है आंख को कौवे पर डाली, स्कॉर्चिंग मतलब चिलचिलाती धूप, एक जब सूर्य की तपन बहुत तेज होती है, जब चिलचिलाती धूप पड़ती है तो जो चमड़े हैं जल जाते हैं, तो वही है scorching gaze on the crow. It feather were burn black, जो कौवा था उसका जो पंख था वह काला पड़ गया। It feathers have been black ever since, तब से उसके पंख अभी तक काले हैं। Okay, the ruby did not with the man who stole it. जो रूबी था, रूबी मतलब माणिक था, वो आदमी के पास नहीं था जो आदमी उसे चुराया था। It fell out of his pocket, वह उसके पॉकेट में मिला। And rolled into the deep pit, into a deep pit. Men have been trying to dig it out ever since. आदमी जो है उसे और उसके खोद रहे थे। Men have been trying to dig, आदमी जो मनुष्य लोग थे उसे और भी डिग खोदने का प्रयास कर रहे थे। Many precious stone have been found in the process, बहुत से जो प्रीशियस स्टोन हैं वह पाए गए। Making Myanmar one of the richest sources of the rubies and sapphires. जो रूबीज माणिक हैं उनकी वजह से जो है ये जो म्यांमार है वह जो है एक रिचेस्ट सोर्स है वही जो रूबीज और सैफियर हैं, किसके लिए? म्यांमार के लिए। But the ruby that the sun sent the princess is yet to be found. लेकिन जो रूबी जो माणिक चुराया गया था, जो जिसे सूर्य ने भेजा था, the sun sent to the princess, princess के लिए जो भेजा था वह अभी तक नहीं मिला। ठीक है, क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए, what did the sun send for the princess as a token of his love. अब देखिए आपने पैसेज पढ़ा होगा, अब आप इसका आंसर बताइए। What did the sun send for the princess as token for his love. देखिए अपने प्यार के लिए टोकन के रूप में राजकुमारी के लिए जो सूर्य ने भेजा था वह क्या था? वह एक था, he sent her a red ruby, ठीक है, ब्लड रेड रूबी था। ठीक है, क्वेश्चन आप पढ़े, पूरा पैसेज आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, he sent her a red ruby, देखिए आप पढ़ेंगे तो यहां देखो आपको मिल जाएगा।
ये देखिए blood red ruby, blood red ruby, ठीक है। तो आपका आंसर हुआ C, C is going to be right answer. मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, पैसेज हम आपको यहाँ भी शिफ्ट किए हैं क्योंकि आप इसे पढ़िए और आप जो है समझिए, फिर प्रश्न का उत्तर दीजिए। आपने पढ़ा है और आप इसे प्रश्न का उत्तर दीजिए। Why did the princess fling the gift away? देखिए जो राजकुमारी थी वह गिफ्ट को जो है फेंक क्यों दिया? आपने भी पढ़ा था उसमें क्यों फेंका था? जब उसने खोला था बैग तो उससे वह क्यों साक रह गई? क्योंकि वह जो बैग था वह गोबर से भरा हुआ था, ठीक है। यहाँ देखिए, she flung the bag away. देखिए यहाँ, when the crow gave her back, she looked it eagerly, knowing that it was from the sun, but he saw a content, she reeled back shocked. क्यों वह साक हो गई? क्योंकि जो बैग था उसका तो मालिक चोरी हो गया, तो वह जो बैग था वह गोबर से भरा हुआ। She had found cow dung in the bag, ठीक है। D, C, C is going to be right answer, ठीक है। आपका आंसर हुआ C, C is going to be right answer. बहुत ही इजी पैसेज है, आप पढ़ेंगे तो आपको पढ़ने में मजा आएगा और आप आसानी से हल कर भी लेंगे, ठीक है। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए क्वेश्चन है 21, while on its way to the princess the crow was distracted by, ठीक है। Why on its way to the princess while the crow was distracted by, ठीक है। आपको बताना है the temptation of the smell of the food, the wedding that was taking place below, the ruby that the sun sent for the princess, the merchant calling out to him. देखिए जो कौवा था वह किस वजह से विचलित हो गया? While on its way to the princess, जब वह राजकुमारी के लिए रास्ते में वह माणिक लेकर आ रहा था तो कौवा जो है किस वजह से विचलित हुआ था? आपने भी पढ़ा था यहाँ, जब कौवा विचलित हुआ था तो वह इसलिए विचलित हुआ था, यहाँ उसे जो है खाने की जो है सुगंध उसको पड़ी, इसलिए वह विचलित हो गया। आप यहाँ देखेंगे, मैं आपको दिखा रहा हूं पैरा, देखो यहां the aroma of food, the aroma of food, तो आपका जो आंसर हुआ वह हुआ the temptation of the smell of the food, इस वजह से उसे वह विचलित हो गया। तो आपका आंसर हुआ A, A is going to be right answer. Okay, आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। आप पैसेज पढ़िए उसके बाद आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 22 है, why did the sun send his gift for the princess along with the crow? मतलब कि जो सूर्य है अपना गिफ्ट राजकुमारी के लिए भेजा, क्यों भेजा? अलोंग विद the crow मतलब कौवे के साथ क्यों भेजा, ठीक है। The princess loved the crow, जो राजकुमारी कौवे को प्यार करती थी इसलिए भेजा, नहीं। The crow was only bird available at the time, कौवा ही जो है उस समय पक्षी के रूप में उपलब्ध था, ऐसा भी नहीं। The crow was considered to be an auspicious bird, the crow knew where the princess lived. देखिए यहाँ आप पढ़े होंगे जब पैसेज, तो आपका जो सुटेबल वर्ड इसका आंसर होगा the crow was considered to be an auspicious bird, ठीक है। यह जो है उसके लिए एक शुभचिंतक पक्षी था, शुभ पक्षी था। क्यों था? क्योंकि उसके पंख जो फीदर थे वह सफेद थे, ठीक है। आप यहाँ पढ़े होंगे, देखो यहाँ the crow had milky white feather in those days and it was considered auspicious, ठीक है। आपका आंसर क्या हुआ? C, C is going to be right answer. मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, what was the crow's mission? जो कौवा था उसका मिशन क्या था, ठीक है। उसका मिशन यही था to deliver to the gift to the princess, to attend the wedding, to make the sun angry, to keep the princess in her palace. नहीं, उसका मिशन था to deliver the gift to the princess. उसका मिशन यही था कि वह जो राजकुमारी को वह गिफ्ट डिलीवर कर दे, ठीक है, यही उसका मिशन था। मैं आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा, आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो आपका आंसर ए हुआ, A is going to be right answer. आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन है 24 आपके सामने, the joy of the merchant on finding the ruby was short lived because, मतलब कि जो रूबी था जो खो गया था उसको खोजने में, ठीक है, उसको खोजने में मर्चेंट जो व्यापारी था, मर्चेंट को जो है खुशी कम मिली। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ, इसलिए उसे खुशी कम मिली उसको खोजने में, He did not succeed in stealing ruby, ही वह मतलब रूबी चुराने में सफल नहीं हुआ, नहीं, the ruby fell out of his pocket. आपको पैसेज पढ़िए, देखिए यहाँ आपके सामने होगा, यहाँ देखिए, it fell out his pocket, मतलब क्यों खुशी कम मिली, क्योंकि वह जो रूबी था वह उसके पॉकेट से बाहर गिर गया, ठीक है, उसके पॉकेट से बाहर गिर गया, इसलिए उसे खोजने मुझसे कम खुशी मिली, ठीक है। तो आपका जो आंसर क्या हुआ यहाँ, the ruby fell out of his pocket. B is going to be right answer, B is going to be right answer. आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, how did the crow get it black colour, मतलब कि जो कौवा था उसका रंग काला कैसे पड़ गया, जो उसका फीदर था वो काला पड़ गया, क्यों? आप यहाँ पढ़े होंगे जब सन को गुस्सा आया कि वह उसे लगा कि ऐसा क्या हो गया कि जो है राजकुमारी बिल्कुल नाराज हो गई और बहुत ही क्रोधित है, तो उसे भी जो है सूर्य को भी गुस्सा आ गया और उस गुस्से में उसने क्या किया कि he turned his scorching gaze on the crow, मतलब कि सूर्य ने अपनी चिलचिलाती निगाह जो है कौवे पर डाल दी, जिससे उसका रंग काला पड़ गया, ठीक है। The crow was burned black by the scorching gaze by the angry sun. B is going to be right answer, ठीक है, B is going to be right answer. आप पैसेज पढ़िए, बहुत अच्छा पैसेज है, आप पढ़ेंगे तो आपको हर क्वेश्चन आसानी से पता लग जाएंगे। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं।
Complete the sentence using the given below. Question number 26 है, she wants to become dash engineer.
वह जो है एक इंजीनियर बनना चाहती है। इंजीनियर है तो इसका जो स्वर प्रोनाउंसिएशन है वह जो है हिंदी स्वर है, इंजीनियर, तो आप क्या लगाएंगे यहाँ, एन लगाएंगे, ठीक है, N. B is going to be right answer. Next देखिए, he went on dash foolishly. Foolishly मतलब यह जो है एडवर्ब है, फुलिश एडजेक्टिव होता है, फुलिशली एडवर्ब है। अब देखिए मूर्खतापूर्ण तरीके से, मूर्खतापूर्ण से वह जो है चला गया, क्या बात करता हुआ चला गया, बात करता हुआ चला गया। यहाँ क्या होगा, स्पोक, ठीक है, क्या होगा, स्पोक होगा। स्पोक मतलब वह मूर्खतापूर्ण ढंग से बात करता हुआ चला गया, ठीक है।
Lock the door, B is going to be right answer. यहाँ 28 देखिए, lock the door before, before मतलब कि बाहर जाने से पहले दरवाजा बंद करें, ठीक है, इसका हिंदी मीनिंग। तो lock the door before go out, before go out, बाहर जाने से पहले दरवाजा बंद करें। आपका आंसर हुआ A is going to be right answer. आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number 29, she is not interested in dash sweets, she is not interested in eating sweets, मतलब उसे मिठाई खाने का शौक नहीं है, ठीक है, उसे मिठाई खाने का शौक नहीं है। तो he is not interested in eating sweet, ठीक है, C is going to be right answer, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, I know him very well, A is going to be right answer. मैं उसे बहुत अच्छी तरह से जानता हूं, तो I know him very well, B is going to be right answer. आप इसे जरूर देखिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, his legal dash is Sheila, here air here here, ठीक है। अब देखिए यहाँ क्या होगा, his legal यहाँ होगा HEIR, HEIR में H जो है साइलेंट है, इसका मतलब होता है heir. His legal heir is Sheila, इसका मतलब होता है उसकी कानूनी उत्तराधिकारी शीला है। एयर मतलब क्या होता है, एयर मतलब उत्तराधिकारी होता है। तो B is going to be right answer. Okay, आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए question number 32, my friend is a officer, मेरा दोस्त एक डैश ऑफिसर है। कौन सा ऑफिसर है? वो नवल ऑफिसर है। नवल की स्पेलिंग होती है NAVAL। मेरा दोस्त एक नौसेना अधिकारी है। A is going to be right answer. Okay, बहुत ही इजी था। आइए अगला देखते हैं। He has a dash for writing. आप बताइए राइटिंग में यह कौन सा शब्द यूज होगा? Flair, flares, flare, fair. देखिए इस राइटिंग इन फ्लेयर, ठीक है, what do you mean flair? देखिए फ्लेयर जो है वह राइटिंग के लिए एप्टीट्यूड, टैलेंट और स्टाइल के लिए वह प्रयोग में लाया जाता है। तो he has flair for writing, ठीक है।
मतलब कि वह जो है उसके लिखने की स्टाइल कुछ अलग है, वह जो है लिखने की कुछ अलग स्टाइल रखता है, उसमें अलग टैलेंट है, तो वही है he has a flair for writing, ठीक है। तो C is going to be right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the pause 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 none of these, तो बताइए क्या होगा। देखिए the dash of the cats are sharp, जो बिल्ली है उसके पंजे बहुत नुकीले होते हैं, बहुत तेज होते हैं, तो उसके लिए कौन सा यहाँ वर्ड यूज होगा? पाज। पाज पाज मतलब क्या होता है? पंजा होता है, ठीक है। तो जो बिल्ली के पंजे होते हैं वो बहुत तेज होते हैं, तो A is going to be right answer. Next देखिए 35, find the plural of the thief. Thief का प्लूरल क्या होगा? ठीक है, जिसके लास्ट में यह देखिए F THIEF, जब यफ को हम प्लूरल बनाते हैं जिसके लास्ट में जैसे लीफ, थीफ, वाइफ, ठीक है, वाइफ उसके भी लास्ट में यफ है, तो जब हम उसका प्लूरल बनाते हैं तब हम यफ की जगह क्या ऐड करते हैं? VES add करते हैं, ठीक है, आप याद रखिए। तो आपका आंसर होगा थीफ्स, थीव्स, ठीक है, THIEVES, B is going to be right answer. जब भी हम जो है यफ को एलिमिनेट करते हैं तो यफ की जगह हम जो है क्या ऐड करते हैं? VES करते हैं प्लूरल में, ठीक है, प्लूरल में यह सिंगुलर है। ओके, आप जो है इसे जरूर याद रखें। आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। In the question given below, out of four alternatives choose the word which is exact opposite बताना, तो अपोजिट बताना है आपको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 36 है कमीशन्ड। कमीशन मतलब क्या होता है? जो कमीशन से प्राप्त हो, कमीशन साधिकार। तो इसका आपका बताना है अपोजिट क्या होगा, इसका एंटोनिम्स इसका होगा टर्मिनेटेड होगा, ठीक है, क्या होगा? टर्मिनेटेड। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 37 है एनॉर्मस। एनॉर्मस का मतलब क्या होता है? एनॉर्मस का मतलब होता है विशाल, इसका अपोजिट क्या होगा? टाइनी, ठीक है, TINY। Next देखिए मॉर्टल। मॉर्टल का मतलब क्या होता है? आप जानते हैं नश्वर होता है, ठीक है, मरणशील जो है, नश्वर है, उसको कहते हैं मॉर्टल। इसका अपोजिट क्या होगा? सब जानते हैं इमॉर्टल। क्या होगा? इमॉर्टल, जो अजर और अमर है, अजेय है, उसको कहते हैं इमॉर्टल। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन ये भी अपोजिट से है, आप देखिए इसे, एरोगेंट, ठीक है, एरोगेंट का मतलब क्या होता है? हठी होता है, अभिमानी होता है। इसका अपोजिट आपको बताना है, होगा हम्बल।
ठीक है, विनम्र। नेक्स्ट है एक्विटेड। एक्विटेड मतलब क्या होता है? जब कोई अपराध किया हो और वह दोष मुक्त कर दिया जाए, बरी कर दिया जाए, वही है एक्विटेड। एक्विटेड मतलब बरी कर दिया गया, ठीक है, दोष मुक्त कर देना। इसका अपोजिट क्या हो गया? कन्विक्टेड, मतलब दोषी ठहराना। ओके ओके, आपका जो इसका एंटोनिम्स हुआ अपोजिट एक्विटेड का कन्विक्टेड। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सभी जो है इजी थे, मैं आशा करता हूं सभी लोग किए होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। In the questions given below, rearrange these parts which are labeled P, Q, R, S to produce the correct answer. यह पैराजंबल से क्वेश्चन है, आप इसे देखिए, यह पहले पूछा भी गया है, हम आपको बताए हैं इसे। आप यदि इसे पढ़े हुए होंगे तो निश्चित रूप से किए होंगे। देखिए, French woman committed suicide where she had put up who had come to Calcutta by jumping from the first floor balcony of the hotel. आप बनाइए इसका सीक्वेंस क्या होगा। देखिए, सबसे पहले जो फ्रेंच वुमन है who had come to Kolkata, ठीक है, सबसे पहले यह आएगा। उसके बाद वह क्या किया, कमिटेड सुसाइड, सुसाइड कर लिया। जो कोलकाता आई थी फ्रेंच वुमेन, वह सुसाइड कर ली। कहां से? By jumping from the first floor balcony से कूद कर उसने आत्महत्या कर ली। तीसरा नंबर हुआ लास्ट में where he had put up, जहां वह थी, ये चौथा नंबर है। आपका सीक्वेंस क्या बना देखिए, आर सबसे पहले आर, उसके बाद पी, उसके बाद एस, उसके बाद क्यू बना, तो B, R P S Q, R P S Q, B is going to be right answer. मैं उम्मीद करता हूं सभी लोग इसे किए होंगे, ठीक है, क्योंकि ये पिछले प्रश्न पत्र में आया भी था। आइए हम अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 42, देखिए यह भी वही क्वेश्चन है parajumble. If you need help, यदि आपको जरूरत है, प्रॉम्प्टली एंड पोलाइटली, शीघ्रता से और विनम्रता से, आस्क फॉर अटेंडेंट्स, जो हमारे अटेंडेंट्स हैं, ठीक है, उनसे जो है आप पूछें, टू हेल्प our customers, वे हमारे कस्टमर की मदद करें, who have instruction, जो उनके पास निर्देश हैं। इसको आप सीक्वेंस बनाना है। If you need help, if you need help, सबसे पहले आस्क फॉर अटेंडेंट्स, जो अटेंडेंट्स हैं उनसे पूछें, ठीक है, who have instruction, जो उनके पास जो निर्देश हैं उसके तहत, टू हेल्प our customer, वो हमारे कस्टमर की मदद करें, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्या होगा, प्रॉम्प्टली एंड पोलाइटली, शीघ्रता और विनम्रता के साथ। तो सबसे पहले क्या आएगा, if you need help, यदि आपको जरूरत है तो सबसे पहले आस्क फॉर अटेंडेंस, आप क्या करेंगे, अटेंडेंस जो है उनसे पूछें, उन who have instructions, उनके पास जो दिशा निर्देश हैं, गाइड है, उसके तहत टू हेल्प our customer, वे आप हमारे कस्टमर की मदद करें, तीसरा नंबर यहाँ। उसके बाद आएगा आपका लास्ट में प्रॉम्प्टली एंड पोलाइटली, शीघ्रता से और विनम्रता पूर्वक जो है वह मदद करेंगे। ठीक है, तो आपका यह चौथा नंबर पर आया। तो आपका सीक्वेंस क्या बन गया, QSRP। क्या बना, QSRP, QSRP। ठीक है, D is going to be right answer. इसका आंसर क्या होगा, डी होगा। नेक्स्ट देखिए, little that he had been let down stood by all these years did he realize by a colleague whom he had। ठीक है, देखिए इसका क्या होगा, आप सीक्वेंस बनाइए। सबसे पहले लिटिल, थोड़ा सा क्या हुआ, उसे महसूस हुआ, that he had been let down, he did he realize, मतलब थोड़ा सा उसे आभास हुआ कि that he had been let down, वह जो है अपने एक सहकर्मी द्वारा छोड़ दिया गया था, जिससे वह जो है ऑल इन सभी इतने दिनों से वह जो उसे जो है खड़ा किया था, stood by all these years. तो लिटिल ये तो है ही, उसके बाद आप सीक्वेंस बनाइए क्या होगा। सबसे पहले did he realise, little did he realise, मतलब थोड़ा उसे जो है महसूस हुआ। ठीक है, थोड़ा उसे क्या हुआ, रियलाइज हुआ, महसूस हुआ। Did he realise first में आएगा, ओके। उसके बाद क्या आएगा, देखो that he had been let down, उसे जो महसूस हुआ, क्या महसूस हुआ कि वह उसे जो है सहकर्मी द्वारा छोड़ दिया गया था। तो किसके द्वारा छोड़ा गया था, सहकर्मी द्वारा, ठीक है। लेकिन किसे छोड़ा गया था, इस बंदे को, यही को। तो ही किसके यहाँ रिफर किया गया है, यहाँ पी के लिए, पी में that he had been let down, उसे छोड़ दिया गया था। दूसरे नंबर पर आएगा यहाँ किसके द्वारा, बाय कॉलीग, यहाँ who had been stood by all these years। तो यह जो है यस इसका तीसरे नंबर पर आएगा। ओके, लास्ट में आपका क्या आएगा, क्यू, चौथा। तो आपका आंसर हुआ little did he realise that he had been let down by a colleague whom he had stood by all these years। तो आपका सीक्वेंस बन गया, क्या बन गया, फर्स्ट में आर, आर बना, उसके बाद पी, एस, फिर Q। D is going to be right answer, R P S Q, R P S Q, D is going to be right answer. मैं उम्मीद करता हूं आप लोग किए होंगे, पढ़े होंगे। तो आइए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर 44 है, पैराजम्बल का है, देखिए आप इसे, रीडिंग बुक्स, ठीक है, reading books is a habit but also enlarge the mind because it not only increases knowledge which must be cultivated by everybody। आपको सीक्वेंस बनाना है, ये किताब पर है, ठीक है। रीडिंग बुक्स मतलब किताबें पढ़ना, किताबें पढ़ना क्या है, is a habit, एक आदत है, ठीक है। किताबें पढ़ना एक आदत है, सबसे पहले नंबर 1 पर यह आएगा। उसके बाद देखिए क्या आएगा, किताबें पढ़ना एक आदत है but also enlarge the mind, यह नहीं आएगा। Which must be cultivated by everybody, जिसे हर किसी को, एवरीबडी मतलब हर किसी को, जिसे हर किसी को कल्टीवेट करना चाहिए, संस्कारित करना चाहिए। किताबें पढ़ना एक आदत है जिसे हर किसी को संस्कारित करना चाहिए, which must be cultivated by everybody, ठीक है। अब देखिए यहाँ व्हिच है, यह इसके लिए आया है बुक्स में के लिए। तो किताबें पढ़ना एक अच्छी आदत है, एक आदत है जिसे जो है रीडिंग बुक्स के लिए व्हिच आया है, तो यहाँ हम दूसरे नंबर पर इसे रखेंगे, which must be cultivated by everybody, इसे हर किसी को जो है संस्कारित करना चाहिए। क्यों करना चाहिए, उसके बाद तीसरे नंबर पर आएगा because, क्योंकि, क्योंकि it not only increases knowledge, क्योंकि यह केवल ज्ञान को ही नहीं बढ़ाता बल्कि but also enlarge the mind, ठीक है, not only but also, देखिए सब यह जो है एक सीक्वेंस है, ठीक है, आप इसे याद रखिए, not only तब बट आल्सो यूज होगा, तो यह तीसरा बनेगा, यह चौथा बनेगा, आपको समझ में आ गया होगा। Not only but also मतलब यह केवल ज्ञान को ही नहीं बढ़ाता बल्कि दिमाग को भी इंक्रीज करता है, बढ़ाता है। तो आपका सीक्वेंस क्या बन गया, P S P S R Q, P S R Q यानी C, C is going to be right answer. मैं उम्मीद करता हूं सभी लोग इसे किए होंगे जो समझ पाए होंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 है, the strangers movement. The strangers movement मतलब जो एक अजनबी व्यक्ति था, एक अजनबी की गतिविधि, ठीक है, and the police him arrested aroused, ठीक है, अराउज्ड सस्पिशन। देखिए एक स्ट्रेंजर मूवमेंट, जो एक अजनबी की गतिविधि जो है संदेहास्पद थी, ठीक है, अराउज्ड सस्पिशन, तो सबसे पहले यही था, यस आएगा, and the police him arrested, ठीक है,
उसके बाद क्या आएगा, एक अजनबी की गतिविधि को देखकर जो है उसकी जो गतिविधि थी वो संदेहास्पद थी, उसको देखकर जो है पुलिस ने क्या किया, and the police, and the police, ये जो एंड है, एंड the police, इसके बाद दूसरे नंबर पर पी आएगा ये, क्योंकि ये सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट है the strangers movement, उसके बाद ये वर्ब एरोयूज्ड सस्पिशन, ठीक है, एरोयूज्ड सस्पिशन, ये जो सस्पिशन है ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ओके। उसके बाद एंड the police, police ने क्या किया, हिम उसे अरेस्ट कर लिया, arrest and the police arrested him, arrested him, him जो है यह ऑब्जेक्ट है, किसके लिए आया है, उस अजनबी व्यक्ति के लिए आया है। तो आपका तीसरे नंबर पर क्या हुआ, अरेस्टेड हिम, ये तीसरे नंबर पर आया अरेस्टेड, चौथे नंबर पर आ गया हिम, ओके। आपका सीक्वेंस क्या बना, 1 2 3 4, यानी S S P S P R Q, S P R Q C, S P R Q, C is going to be right answer. आपका आंसर क्या हुआ, C, C is going to be right answer. आइए हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। In the questions given below, four alternatives are given for the idioms phrases underlined in the sentence. Choose the options given under each question which you think best expresses the meaning of the idioms phrase. Question number 46 है, देखिए, the captains of the rival teams should try to bury the hatchet. Bury the hatchet का मतलब क्या होता है? Bury the hatchet का मतलब होता है become friendly, make peace, ठीक है, यानी कि फ्रेंड, become friendly मतलब मित्रतापूर्ण होना, शांति बनाना। तो इसका मतलब हुआ जो कैप्टन था the rival team, rival team से मतलब प्रतिद्वंदी, रिवल मतलब प्रतिद्वंदी, जो प्रतिद्वंदी टीम के जो कप्तान थे उन्हें जो है शांति बनाने का प्रयास करना चाहिए, ठीक है, शांति बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए। तो बरी the hatchet क्या है, मेक पीस, क्या है, make peace. D is going to be right answer. आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 है, she did not realise that the clever salesman was taking her for a ride. She did not realise, वह महसूस नहीं किया था कि जो क्लेवर सेल्समैन था, चालाक जो व्यापारी था, was taking for a ride, ठीक है, इस देखिए यहाँ टॉकिंग, सॉरी टेकिंग नहीं, talking her for a ride का मतलब क्या होता है,
वह जो है कोई चाल चल रहा होगा, ठीक है। उसको यह एहसास नहीं हुआ कि जो चतुर सेल्समैन था उसके साथ जो है ट्राइंग टू ट्रिक हर, ठीक है, ट्राइंग टू ट्रिक हर। तो इसका जो आंसर हो गया वह हो गया B, B is going to be right answer. उसे यह रियलाइज नहीं हुआ कि जो चतुर सेल्समैन था उसके साथ जो है कुछ चाल चल रहा है, taking her for a ride, okay, trying to trick her, उसके साथ तो वो चीट कर रहा है, धोखा दे रहा है, ठीक है, या झूठ बोल रहा है, यानी कुछ चाल चल रहा है, ट्राइंग टू ट्रिक हर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 है, the police looked all over for him but drew a blank, but drew a blank. मतलब कि जो पुलिस ने लुक्ड ऑल ओवर उसके लिए सब कुछ देखा, बट ड्रू ए ब्लैंक, लेकिन जो है क्या हुआ, no get results for something, no get results for something, मतलब कि उसके लिए जो है कुछ मिला नहीं उसे, कोई उसका परिणाम उसे नहीं मिला। पुलिस ने looked all over for him, उसके लिए सब कुछ देखा, बट ड्रू ए ब्लैंक, क्या कुछ भी नहीं मिला, did not find him, ठीक है, ठीक है, did not find him, A is going to be right answer. आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The failure of crops in successive years put the farmer in a tight corner. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आजकल आप यह देख पा रहे होंगे जैसे बहुत ही मतलब किसान अब खेती किया लेकिन बारिश नहीं हुई, कहीं कहीं ऐसे हैं स्थिति कि उनको पानी की बहुत ही किल्लतें हैं, बहुत दिक्कतें होती हैं। तो जो लगातार वर्षों में किसानों की जो फसल की विफलता है, failure of crops in successive years but put the farmers in the tight corner. तो लगातार वर्षों में जो फेल्योर मतलब कि फसलों की जो विफलता है वह किसानों को जो है इन ए टाइट कॉर्नर, मतलब एक टाइट कॉर्नर का अर्थ यहाँ होता है कि उन्हें विषम परिस्थिति में डाल दिया, इन ए बैड कंडीशन या इन ए डिफिकल्ट सिचुएशन, ठीक है। तो उन्हें टाइट कॉर्नर का अर्थ यही होता है कि उन्हें विषम परिस्थितियों में डाल दिया। जब उनकी खेती बर्बाद हो जाएगी तो उनके सामने विपत्तियां आ जाती हैं, जाहिर सी बात है, किसानों का तो सब कुछ उनकी खेती है। तो इन ए टाइट कॉर्नर का मतलब हो गया in a difficult situation, in a bad condition, okay.
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The saint's life was an open book. जो संत है उसकी जो जीवन की कहानी है यह वो एक खुली किताब है। संत का जीवन जो है एक खुली किताब है, ओपन बुक यह फ्रेज है। इसका मतलब क्या हुआ जी? आपका जीवन एक खुली किताब है, इसका मतलब यह हुआ कि उसमें कोई रहस्य नहीं है, कोई गुप्त जो रहस्य कोई छिपा नहीं है, ठीक है। इसका मतलब हुआ one that held no secret, ठीक है, one that held no secret, कोई रहस्य छुपा नहीं है, सब ओपन है, ठीक है। तो आपका आंसर हुआ B, B is going to be right answer. यह थे जो है 50 क्वेश्चन इंग्लिश के। आप जो है इसे जरूर पढ़िए, आपके लिए फायदा होगा। हो सकता है इसमें से आपको जो है कुछ हूबहू क्वेश्चन मिले, तो आप जरूर पढ़िए, आपके लिए निश्चित रूप से फायदा होगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं यदि आप पढ़ेंगे तो आप निश्चित रूप से सफल होंगे, क्योंकि जो भी हम पढ़ाएं लगभग आया भी है। तो मैं आशा करता हूं यदि आप पढ़ेंगे तो फायदा जरूर होगा, ठीक है। इसी के साथ हम इसे समाप्त करते हैं। फिर हम आपको जो है अभी रीजनिंग बची है उसको हम कराएंगे, ठीक है। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you so for watching.